तो आज हम बात करने वाले हैं कि histopathology एक्चुअली क्या होता है। आप लोगों ने बहुत नाम सुना होगा कि histopathology में आ, काम करते हैं या हिस्टो का सैंपल दिया है प्रोसेस करने के लिए। तो एक्चुअली में ये histopathology होता क्या है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो histopathology means using a microscope to look a human tissue to see if the has of sign disease damage or other abnormalities. मतलब कि जो histopathology होता है उसमें हम माइक्रोस्कोप के द्वारा आपके ह्यूमन बॉडी में जो टिश्यूज होते हैं उसको हम देखते हैं और देखने के बाद से हम उसमें डिसीज़ क्या है उस डिसीज़ को पता लगाते हैं, उसमें किसी तरह की कोई डैमेज हुआ है कि नहीं और कुछ अबनॉर्मलिटीज़ तो नहीं है, यह हम histopathology से पता करते हैं। जो histopathology में जो हम स्टडी करते हैं उसमें हम टिश्यू के बारे में पता करते हैं, जबकि हम पैथोलॉजी में जब आप काम करते हो, जब पैथोलॉजी में आप देखते हो तो आप क्या करते हो, डिसीज़ के बारे में आप पता लगाते हो। यानी कि histopathology में हम टिश्यूज़ के बारे में पता लगाते हैं और पैथोलॉजी में हम क्या करते हैं कि डिसीज़ के बारे में हम पता लगाते हैं। तो इस हिसाब से जो histopathology होता है हमारा, वह हमारे टिश्यूज़ से रिलेटेड डिसीज़ के बारे में हम पता लगाते हैं। क्योंकि जो histopathology होता है उसमें आप देखते हो जो भी आपके बॉडी के ऑर्गन होते हैं जब ऑपरेट किया जाता है तो उस बॉडी, आपके बॉडी से कोई भी ऑर्गन अगर निकाला जाता है या कुछ टिश्यूज अगर निकाले जाते हैं, जैसे फ्लूइड निकाले जाते हैं, तो आपको histopathology लैब में भेजा जाता है, जहां पे ये देखा जाता है कि उसके अंदर जो टिश्यूज होते हैं उस टिश्यूज के माध्यम से ये पता लगाया जाता है कि किसी तरह की कोई अबनॉर्मलिटीज तो नहीं है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम या कोई डिसीज तो नहीं दिखाई दे रहा है, या जो बॉडी पार्ट आपके शरीर में अगर ख़राब हो गया है, ऑपरेट करके जब निकाला जाता है तो उस बॉडी पार्ट के द्वारा हम ये देखते हैं उसमें टिश्यू आइडेंटिफाई करके कि शायद आपके बॉडी के अंदर कोई डिसीज तो पनप नहीं रहा है, कोई डिसीज तो नहीं दिखाई दे रहा, कोई बीमारी तो नहीं हो रहा है, जिससे ये कंफर्म हो सके कि आपने वो जो खराब जो बॉडी पार्ट था उसको तो आपने निकाल दिया, लेकिन बाकी बॉडी पार्ट में उसकी वजह से कोई इन्फेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है, ये हम histopathology के द्वारा पता लगाते हैं। तो इसलिए histopathology हमारा क्या होता है, टिश्यूज के माध्यम से बॉडी के अंदर क्या कोई डिसीज है, अबनॉर्मलिटीज है, उसके बारे में पता लगाया जाता है। तो ये काम हमारे histopathology में होता है। और इसको कौन करता है, इसके लिए भी dmlt या सीएमएलटी जो किए होते हैं टेक्नीशियन वो करते हैं, साथ ही साथ में जो डॉक्टर होते हैं वो रिपोर्ट को रेडी करते हैं।